Hello friends, my name is nargishgupta. In this video we will discuss how to write a string into file और how to read a string from the file. Basically last videos में हमने basics देखे थे। Basics में हमने introduction to file handling देखा। उसके बाद में सेकंड वीडियो में हमने with the help of a fput c और fgets c function के थ्रू हमने कैसे file को राइट के अंदर एक कैरेक्टर्स को राइट करते हैं और कैसे single one by one characters को रीड करते हैं, ये सब हम ऑलरेडी लास्ट वीडियोस में देख चुके हैं। अब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि कैसे हम file के अंदर पूरी की पूरी स्ट्रिंग को लिखें। String is known as a set of characters. उसको हम कैसे file के अंदर लिखें और कैसे हम उस स्ट्रिंग को file से रीड आउट करें। तो पहला प्रोग्राम मैं आपको बना के दिखा रहा हूं। इस प्रोग्राम में हम राइटिंग परफॉर्म कर रहे हैं इस file के अंदर यूजिंग fputs function. तो सबसे पहली चीज़, क्योंकि हम बेसिक्स इंट्रोडक्शन में मैं आपको बता चुका हूं कि hash include S T D I O dot H header file को हमें इंक्लूड करना पड़ेगा, क्योंकि S T D dot H header file के अंदर ही हमारा file का, आ, file का स्ट्रक्चर होता है जिसको हम बोलते हैं file. और उसके बाद में क्योंकि हम राइट कर रहे हैं तो राइट करने के लिए हमें, अ, कोनियो डॉट एच की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कंसोल पे हमें नहीं दिखाना है। हम कहाँ पे राइट करना चाह रहे हैं, file के अंदर स्ट्रिंग को। तो वॉइड मेन, और वॉइड मेन के अंदर आप क्या कर रहे हैं यहाँ पर, सबसे पहले हमने यहाँ पर मुझे क्या रिक्वायर्ड है, मुझे सेट ऑफ कैरेक्टर्स की रिक्वायरमेंट है। तो केयर के अंदर हमने सी एच ले लिया और उसमें let suppose this size is 50, array का साइज हमने ले लिया, कैरेक्टर टाइप का एरे जिसका साइज हो गया आपका 50। एक file पॉइंटर ले लिया हमने file, और इसका, इसके लिए हमने ऑब्जेक्ट file पॉइंटर बना लिया एफ पी, और एफ पी को हमें क्या करना पड़ता है, ऑलरेडी मैं लास्ट वीडियोस में आपको बता चुका हूं कि किसी भी file के अंदर कोई भी ऑपरेशंस हम परफॉर्म करें, आइदर रीड ऑपरेशन परफॉर्म करें, राइट ऑपरेशन परफॉर्म करें या उसमें अपडेशन परफॉर्म करें, व्हाटएवर कोई भी X Y Z operations perform करें, सबसे पहले उस file को हमें ओपन करना पड़ेगा। ओपन करने का मतलब क्या है ये मैं ऑलरेडी बेसिक वीडियो में बता चुका हूं, please watch my first file handling introduction video. क्योंकि ओपन करना इसलिए ज़रूरी है कि आप जो भी टास्क परफॉर्म करेंगे वो मेन मेमोरी के अंदर करेंगे, हम सेकेंडरी मेमोरी के अंदर कोई भी टास्क परफॉर्म नहीं करते। मेन मेमोरी में एक बफर होता है, उस बफर के अंदर आप राइटिंग परफॉर्म करेंगे। यदि ऑलरेडी कोई file बनी होगी तो उस file को आप जब ओपन करेंगे तो वो मेन मेमोरी में ओपन होगी और उस बफर के अंदर, उस file के अंदर जो भी लिखा हुआ है वो with the help of a buffer, और उस बफर को जो file का पॉइंटर है वो पॉइंट करेगा और उसके थ्रू आप रीड करेंगे। सेम एज इट इज आप उस बफर में राइट करेंगे और राइट करने के बाद जैसे ही आप file को क्लोज कर देंगे वो पूरा का पूरा कंटेंट जो बफर में था वो कहाँ पे चला जाएगा, आपका सेकेंडरी मेमोरी के अंदर चला जाएगा। दैट्स वाई हम बोलते हैं कि file handling जो क्यों टॉपिक पढ़ रहे हैं, क्योंकि this is a volatile नॉन वॉलेटाइल मेमोरी, मतलब जो file के अंदर कंटेंट हमने लिख दिया वो आपका सिस्टम का शट डाउन करने के बाद भी वो रिमेन सेम रहेगा। बट बेसिक प्रोग्रामिंग में ये नहीं हो रहा था। लेट सपोज हमने बनाई एक file और file 4.txt हमने file ले ली यहाँ पर, और आपको किस मोड में ओपन करना है, क्योंकि अभी हमें राइट करना है file के अंदर, तो हम W मोड को यूज़ करेंगे। अभी हमने रीड और राइट मोड दिया है, देखा है, नेक्स्ट वीडियोस में हम डिटेल में मोड्स को डिस्कस करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे ये चेक करते हैं कि क्या आपका जो file है वो file आपकी एग्जिस्ट करती है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ओपन करने में। तो यहाँ पे हम चेक कर लें, इफ ये हम चेक कर लें कि file pointer F P equal equals to null, यदि नल है तो हम ये बोल दें कि file जो है आपकी हम ओपन नहीं हो पा रही, और ओपन ना होने के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। बट क्योंकि हमें उस file के अंदर रीड राइट करना है तो हमने एक न्यू file को क्रिएट करा और क्रिएट करके उसके अंदर हम राइट परफॉर्म कर देंगे। हमने लिख दिया कैन नॉट ओपन, ये हमने मैसेज यहाँ से पास आउट कर दिया। उसके बाद में मैं यहाँ पर अब आपको क्या रिक्वायरमेंट है, आप file के अंदर स्ट्रिंग को पुट करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए डायरेक्टली हमारे पास में क्या है, फंक्शन है हमारे पास में पुट एस फंक्शन है, fputs function है, जिसके थ्रू आप डायरेक्टली स्ट्रिंग को file के अंदर पुट कर सकते हैं। तो हम क्या करें, सबसे पहले हम एंटर करा लें प्रिंट, हम प्रिंट एफ, और लेट सपोज मैं यूजर से स्ट्रिंग ले रहा हूं, तो एंटर दी स्ट्रिंग, हम यूजर से स्ट्रिंग ले लें, और कौन सी स्ट्रिंग हम ले लें, स्ट्रिंग ले ली और उसको गेट एस फंक्शन से, गेट एस से हम क्या कर लें, स्ट्रिंग को, स्ट्रिंग को इनपुट करा लें। तो सी एच, सी एच क्योंकि हमने सी एच नाम का एरे बनाया हुआ है, कैरेक्टर टाइप का, कैरेक्टर टाइप का एरे है हमारा। अब यहाँ पे हमने स्ट्रिंग एंटर करा लेंगे। ये तो हो गई हमारी बात कि स्ट्रिंग को हमने एंटर करा लिया। अब उसके बाद में जब आप स्ट्रिंग एंटर करा लेंगे तो वो जो स्ट्रिंग जो आपने एंटर की है उस स्ट्रिंग को कहाँ पे पुट करना पड़ेगा आपको, file के अंदर। तो उसके लिए आपके पास में फंक्शन है F P U T S, F put S function है, जिसके थ्रू आप स्ट्रिंग के अंदर उस file को पुट करा देंगे। तो हमारा सी एच और file का पॉइंटर क्या है, एफ पी। ये fputs function का सिंटेक्स होता है, जिसमें हमने दो आर्ग्यूमेंट्स लिए। पहला आर्ग्यूमेंट हमारा क्या पॉइंट कर रहा है कि उस कैरेक्टर का जो भी ऑब्जेक्ट बनाया आपने सी एच वो, और सेकंड क्या रिप्रेजेंट कर रहा है आपका उस file, पर्टिकुलर file का पॉइंटर, जिससे क्या हो जाएगा आपकी file के अंदर राइट हो जाएगा।
राइट होने के बाद अब आपको क्या करना है, उस file को क्लोज कर देना जिसको आपने ओपन की थी, क्योंकि बफर के अंदर आपने डेटा को राइट कर दिया। अब उसको हम कहाँ पे सेंड कर देंगे, सेकेंडरी मेमोरी में। तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे एफ क्लोज, और क्लोज किसको कर देंगे अपन, file पॉइंटर को, एफ पी को क्लोज करने के बाद में, क्योंकि आपको यहाँ पे इनपुट लेना है तो कंसोल पे हमें इनपुट दिखना चाहिए। उसके लिए हम यहाँ पर स्टार्टिंग में मैंने बोला था कि हैज़ इंक्लूड को हमें एज कोनियो डॉट एच को इंक्लूड करने की ज़रूरत नहीं है, बट यहाँ पे हमें करना पड़ेगा क्योंकि हम यूज़र से स्ट्रिंग को एंटर करवा रहे हैं। तो ये कोनियो डॉट एच और कोनियो डॉट एच जब यूज़र से एंटर करा रहे हैं तो गेट सी एच function के थ्रू हम स्क्रीन को होल्ड करके रखेंगे। कंपाइल किया मैंने, जीरो एरर, नो एरर। अब मैं रन करता हूँ। अब आपको यहाँ पे रन करते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखना है, कंपाइल सक्सेसफुली जब रन होगा मतलब file 4 नाम की एक file क्रिएट हो जाएगी आपके विन के अंदर, और वहां पर जो भी आप स्ट्रिंग एंटर कराएंगे यूजर से वो स्ट्रिंग क्या हो जाएगी आपकी, वहां पे लिखा जाएगा एंटर दी स्ट्रिंग। यहाँ पे मैसेज आ रहा है एंटर दी स्ट्रिंग। तो मैं स्ट्रिंग पहले सबसे पहले मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ स्ट्रिंग को कि लेट सपोज वेल, सॉरी मैंने स्पेस दे दिया, तो यहाँ पर एंटर स्ट्रिंग कराने के बाद मैं यहाँ पे एक न्यू लाइन कैरेक्टर लगा देता हूँ, न्यू लाइन यहाँ पे एंटर दी स्ट्रिंग, क्योंकि हमने क्लियर स्क्रीन नहीं लगाया इसलिए रिपीटेड हो रहा है वो। और मैं स्ट्रिंग कर देता हूँ welcome to Nargis Gupta channel. ये हमने यहाँ पर स्ट्रिंग को पास कर दिया और स्ट्रिंग को राइट कर दिया। जैसे ही आप एंटर दबाएंगे, एंटर दबाने के बाद में ये आपका हम बाहर आ गए। बाहर आने के बाद में अब आपको क्या देखना है कि उस पर्टिकुलर file 4 के अंदर welcome to Nargis Gupta channel आपकी स्ट्रिंग आई या नहीं आई। तो मैं आपको डायरेक्टली लेकर चलता हूं विन फोल्डर के अंदर, और विन फोल्डर के अंदर हमें सर्च करना है file 4। File 4 के नाम से हमारी एक file बन चुकी है और इस file को जैसे ही मैं ओपन करूंगा तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं क्या लिखा आ रहा है, welcome to Nargis Gupta channel. यही कर, यही आपने स्ट्रिंग को राइट करा था file के अंदर और ये स्ट्रिंग आपकी राइट हो चुकी है। अब मैं क्यों सिस्टम को बंद कर दूं, टर्बो को बंद कर दूं, व्हाटएवर कोई भी ऑपरेशंस परफॉर्म करूं, उस file के अंदर जो भी स्ट्रिंग को आपने राइट किया है वो परमानेंटली आपकी स्टोर हो चुकी है। So this is all about the fputs function in. अब हम डिस्कस करते हैं कि जो आपने file के अंदर राइट किया है, राइट क्या किया है आपने file के अंदर, welcome to Nargis Gupta channel, इसको मैं रीड आउट करना चाहता हूं। तो रीड करने के लिए आपको इस प्रोग्राम के अंदर क्या करना पड़ेगा, मोड चेंज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हमने राइट किया था तो यहां पे मैं लिख देता हूं read, sorry, read from a file.
from a file using read के लिए आप यूज करते हैं get s, fgets function. ठीक, अब मैं अंदर आ जाता हूं प्रोग्राम में और मेरे को, मेरे पास एक कैरेक्टर स्ट्रिंग है। ये file, मैंने एक file ओपन कर ली। file 4 को ही ओपन करना है क्योंकि मुझे यही देखना है कि उसी कंटेंट को हम रीड कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर आपका मोड आपको चेंज करना पड़ेगा, मोड अब आपको रीड मोड करना पड़ेगा क्योंकि हम file से रीड कर रहे हैं। उसके बाद में यदि file एग्जिस्ट करेगी तो ओपन हो जाएगी, नहीं एग्जिस्ट करेगी तो कैन नॉट ओपन का मैसेज चला जाएगा। अब हमें रीड करना है तो रीड करने के लिए कोई प्रिंट एफ के मैसेज की रिक्वायरमेंट नहीं है। अब मुझे file से रीड करना है तो यहाँ पर आप देखो, सबसे पहले तो मैं ये यहाँ से हटा देता हूँ। रीड करने के लिए मुझे एक लूप ले ले वाइल, और वाइल के अंदर हम क्या कंडीशंस लगा दें यहाँ पर। यहाँ पर कंडीशन ये हो जाएगी कि मैं fgets function को यहाँ पे कॉल कर दूंगा और fgets function को कॉल करने वक्त आपको दिमाग में रखना है कि तीन पैरामीटर्स होते हैं। पहला पैरामीटर ये होता है कि आपने उस पर्टिकुलर कैरेक्टर मतलब जो एरे लिया है वो एरे आ गया यहाँ पे सी एच। उसके बाद में यहाँ पे एन माइनस वन मतलब जितने साइज का आपने कैरेक्टर लिया है, मतलब जो एरे जिस साइज का लिया है उससे एक कम आपको यहाँ पर नंबर्स पास आउट कर देना। आप 10 कर दें, 11 कर दें, 12 कर दें, मतलब उतने कैरेक्टर्स, उतनी लेंथ की स्ट्रिंग को वो क्या कर लेगा, उतने कैरेक्टर्स को वो रीड आउट कर लेगा। तो हम 49 जनरली डाल देते हैं और file का जो पॉइंटर है वो पॉइंटर कब तक चलेगा ये, जब तक कि उस पर्टिकुलर स्ट्रिंग में नल ना मिल जाए। जैसे ही नल मिल जाएगा हम क्या करेंगे, बाहर आ जाएंगे और बाहर आने के बाद में हम क्लोज कर देंगे। तो यहाँ पे आप क्या करना है, अब आपको, आपको प्रिंट कराना है, प्रिंट एफ क्या प्रिंट कर, सॉरी प्रिंट कराना है, क्या प्रिंट कराना है कंसोल पे, जो file के अंदर था जिसको आपने रीड आउट किया। क्या था file के अंदर हमारे पास, स्ट्रिंग थी, तो परसेंटेज एस और क्या नाम, क्या था एरे का नाम, सी एच, तो उसको हमने यहां से रीड आउट करते जाएंगे। ये अब आप कंपाइल करके देखें, कंपाइल सक्सेसफुल, रन करके देखें तो रन सक्सेसफुल, और आप देख रहे हैं welcome to nargishgupta channel. हमने इस पर्टिकुलर file के अंदर जो file four डॉट टी एक्स टी थी उसमें ये कंटेंट राइट किया था, अब उस कंटेंट को यहाँ से हमने रीड आउट कर लिया। जैसे ही file के अंदर नल मिलेगा वो क्लोज कर देगा, लूप के बाहर आ जाएगा। लूप के बाहर आने के बाद में वो file क्लोज हो जाएगी। इट मीन्स मेन मेमोरी के बफर से वो सेकेंडरी मेमोरी में वापस चली जाएगी। So this is all about the how to write a string into a file और how to read a string from the file. In next video we will discuss about the modes, uh, open modes in a file. Thank you so much.